नमस्कार दोस्तों, Polytechnic Studycenter में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। पिछला वीडियो थोड़ा सा छोटा था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले जाके उसको देख लीजिए। हमने वहाँ पर सॉल्व्ड क्वेश्चन करने की कोशिश करी थी और यहाँ पर हम अनसॉल्व्ड क्वेश्चन कर रहे हैं। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप उसको अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, तो आप उसको भी देखेंगे और इसको भी देखेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको पूरी पढ़ने में थ्योरी इसकी रिलेटेड। चलिए यहाँ पर बढ़ते हैं आगे, पहला क्वेश्चन देखते हैं। बहुत बड़ा मैंने करके रखा है कि आपको चीज़ें अच्छी से ग्रास्प कर पाएँ आप। तो यहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू पूछी है, अगर यहाँ पर 132 गिवन है, अगर यहाँ पर 132 है तो ये पूरा 180 डिग्री होता है, तो ये हमारे पास वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वाई हमारा कितना हो जाएगा, मैं थोड़ा सा बैक करता हूँ, वाई हमारे पास हो जाएगा 180 माइनस 132 जो कि होगा कितना, 50 48। अगर ये 48 है हमारे पास, तो अगर ये 48 है, एक मिनट कुछ गलत हो गया शायद हमारे पास, 132 में से गए तो 10 में से 8 7 4, हाँ 48 ही है वैसे जी। चलिए ये 48 निकल कर आया वाई की वैल्यू, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से हम निकाल लेंगे। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या निकल कर आएगी, अगर ये भी हमारे पास 48 होगा तो इससे हम ये वाला चीज़ निकाल लेंगे तो हमारे 128 आएगी और ये आपस में दोनों बराबर होंगे तो उसको भी हम कर सकते हैं। एक्स प्लस 48 कितना हो जाएगा, ये ये पूरा डी ओ ए हमारे पास कितना हो जाएगा 132, दोबारा 132 के इक्वल है, तो फिर से हम माइनस करेंगे तो हमारे पास 48 निकल कर आएगा, तो एक्स वाई की वैल्यू हमारे पास 48 आ जाएगी। तो ऐसे करके हम यहाँ चीज़ों को आगे बढ़ेंगे, तो आप उसको देखते रहिएगा। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई, छाछठ, क्योंकि हमने बेसिकली उसका आधा कर दिया क्योंकि एंगल बाइसेक्टर है इसका। चलिए बढ़ते हैं आगे, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमसे क्या कह रहा है। यहाँ पर बेसिकली गिवन है, in this given figure O is the centre of the circle of the arc. Basically P B C बताना है हमको, पी बी सी यानी पी बी सी एक एक्सटीरियर एंगल है। अगर मैं आपको लेके चलूँ आगे, मैंने कुछ चीज़ें आपको समझाई थी, उसके अकॉर्डिंग अगर आप इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये हमारे पास 60 डिग्री बनकर आएगा, 65 डिग्री सॉरी माफ़ करिए मेरे को, ये हमारे पास 65 डिग्री निकल कर आएगा। अगर ये 65 है और हमको पता है कि ये यहाँ के एंगल सारे बराबर हैं आपस में, तो इसके बाद हम और भी कुछ चीज़ें देख सकते हैं। अगर ये हमारे पास 65 है तो इसके अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री होता है, तो ए बी सी हमारे पास 115 निकल कर आएगा। ये बताना हमको ज़रूरी है। अगर ये हमारे पास 115 है, क्योंकि एक इसका एक फॉर्मूला होता है, अगर इसको मैं पी मान लूँ, पी मान सकता हूँ, नहीं पी नहीं मान सकता, अगर इसको मैं क्या मान लूँ, एक्स मान लूँ, तो इसका मतलब है angle X plus angle B जो ऊपर वाले हैं सारे, ये, ये, ये वाला और ये वाला, इन दोनों का सम कितना होता है 180 डिग्री।
तो 115 हमारे पास आ जाएगा। 115 को 180 डिग्री से फिर से माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना निकल कर आएगा, पैंसठ। तो यही हमारा आंसर है यहाँ पर। धन्यवाद। यहाँ पर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि अगर यहाँ P O R and P Q R are linear, तो ए ए और बी, ए माइनस बी हमारे पास एट्टी डिग्री है, तो हमसे पूछा गया है फाइंड द वैल्यू. अगर हमें पता है ए प्लस बी हमारे पास वन एट्टी डिग्री है, ये चीज़ हमको पता होती है हमेशा कि ए प्लस बी यहाँ पर वन एट्टी डिग्री है, और हमको यही पता है कि ए माइनस बी यहाँ पर एट्टी डिग्री है, तो यहीं से पता चल गया हमें या तो सौ या तो अस्सी होगा या तो एक सौ तीस माइनस एक सौ पचास होगा, ऐसा कुछ होगा। तो चलो आज देखते हैं क्या चीज़ें यहाँ पर निकल कर आ चुकी हैं। अगर उसको माइनस करें यहाँ पर तो two A equals to two thirty, two sixty sorry, A equals to कितना आ गया वन थर्टी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ भी यहाँ पर ज़्यादा एक्स्ट्रा कुछ दिमाग नहीं लगाया, जो हमारे पास चीज़ें गिवन थी उसी के अकॉर्डिंग मैं बढ़ के आगे चला हूँ और यहीं से मेरा आंसर निकल कर आया है। और यहाँ से हमारा बी भी कितना आ जाएगा फिफ्टी, क्योंकि one eighty A minus B था। चलिए यहाँ पर आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। An angle which is greater than 180 degree but less than 360 degree, an angle which is greater than 360 degree तो वो कितना हो जाएगा, वो बेसिकली हमारा एक रिफ्लेक्स एंगल के तौर पर निकल कर आएगा, लेकिन उसकी बात यहाँ पर नहीं हो रही है। क्वेश्चन नंबर बेसिकली यहाँ पर फोर की बात चल रही है। तो यहाँ पर बोला गया है वो एंगल क्या होगा, दो सौ दस, दो सौ चालीस, तीन सौ, तीन सौ साठ, तीन सौ चालीस, दो सौ सत्तर, कुछ भी होगा तो वो हमारा सारे रिफ्लेक्स एंगल निकल कर आएंगे। तो ये वाला हमारा एक राइट आंसर हो जाएगा रिफ्लेक्स एंगल। चलिए बढ़ते हैं अगले की तरफ, देखते हैं क्या बोला जा रहा है हमसे। यहाँ पर लिखा है the measure of an angle is seven time of its complementary angle is seventy, then the less than three time of supplement is. यहाँ पर इसका कहने का मतलब ये है कि अगर हमारे पास एक एंगल थीटा है, थोड़ा सा मैं बड़ा इसे छोटा कर देता हूँ। यहाँ पर बेसिकली कहने का मतलब अगर एंगल थीटा है हमारे पास तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री कितना हो जाएगा नाइन्टी माइनस थीटा, सप्लीमेंट कितना हो जाएगा वन एट्टी माइनस थीटा। तो basically three times of its supplement बात चल रही है ना, और seven times of its complement ninety minus theta कितना है टेन, माइनस कर देंगे आप तो इसको। तो इससे यहाँ से क्या निकल कर आएगा हमारे पास five fifty minus three theta minus three sixty plus seven theta equals to ten. इसको हम सॉल्व करेंगे तो फोर थीटा बराबर हंड्रेड आएगा निकल कर, तो थीटा बराबर पच्चीस। तो ऐसे हम यहाँ पर चीज़ों को अप्रोच करेंगे तो आप उसको देख सकते हैं यहाँ से कैसे हम आगे बढ़ रहे हैं लेकर चीज़ों को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमसे क्या कह रहा है।
यहाँ पर लिखा है कि the measure of an angle, ये तो मैंने कर ही लिया था। इसके बाद लिखा हुआ है यहाँ पर the point of the intersection of a bi angular bisector of a triangle is called. इसका एंगल बाइसेक्टर बेसिकली अगर हम उसको आगे बढ़ा दें अंदर की तरफ तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम इनसेंटर कहते हैं, वो सरकम सेंटर निकल कर आते हैं, ऑर्थो सेंटर और कोइंसाइड। तो इसका कहने का मतलब ये हुआ in a circle all sides are equal then also in, in centre. तो सेवन्थ का हमारे पास आंसर यहाँ पर सी निकल कर आ जाएगा, जो कि हुआ इन सेंटर, क्योंकि वो सर्कल के अंदर है इसीलिए। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला देखते हैं क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है यहाँ पर। वीडियो हम ज़्यादा लंबी रखेंगे, पंद्रह पंद्रह मिनट के कुछ, जितने में हम हमारे पास कुल मिलाकर यहाँ पर बीस क्वेश्चन है, तो इसमें हम दस करनी करेंगे, दस से पंद्रह, अगले में भी दस से पंद्रह करके वीडियो को ख़त्म कर देंगे आराम से। तो ना ज़्यादा लंबा पड़ेगा ना आपको ज़्यादा प्रेशर आएगा समझने के लिए। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर लिखा हुआ है कि in a equilateral triangle in centre circumcentre orthocentre are, यहाँ पर क्या है, कोइंसाइड है कोलिनियर है, क्या है। तो बेसिकली अगर सारे जो हैं तो हमारे पास in all so in circumcentre are coincide, सारे कोइंसाइड करते हैं आपस में। तो अब ये जानना, क्योंकि सर्कल चाहे उस बाहर हो चाहे अंदर हो सर्कल के, ट्रायंगल के, मतलब ट्रायंगल जो है या तो वो सर्कल के बाहर हो या सर्कल के अंदर हो या कहीं बाहर हो, सारे वो कोइंसाइड करते हैं आपस में। तो ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। क्वेश्चन नंबर एट पर आते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ना equilateral triangle A B C, the side B C is trisected by D, then the correct equation is. यहाँ पर बेसिकली ये बोला गया है कि एक ट्रायंगल है हमारे पास ऐसा ए बी सी, और यहाँ पर हमको बोला गया है, एक मैं यहाँ पर परपेंडिकुलर डाल देता हूँ मैं, और ये हमारे पास एक ट्राइसेक्टेड बोला गया है, यहाँ पर इसको ओ ले लेता हूँ, इसको डी ले लेता हूँ। तो इसके बाद यहाँ पर निकल कर आएगा कि B C B D equals to one by three of B C. तो यहाँ से ऑटोमेटिकली क्या निकल कर आ जाएगा, D C equals to two by three of B C. तो यहीं से हमारे पास इक्वेशन बनकर आएगी, जो कि थोड़ी सी लंबी होगी, मैं पूरा लिख के चलता हूँ यहाँ पर, जो कि निकल कर आएगी कितनी, अगर मैं यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम में लगाने की कोशिश करूँ पिछले में, तो मेरे पास निकल कर आएगा बी सी का स्क्वायर, बी सी के हाफ का स्क्वायर का whole square plus A D square minus O D square equals to A B का स्क्वायर। अगर मैं ओ डी को D C minus O C लिख लूँ तो वहाँ से भी मेरे को चीज़ें निकल कर आएंगी जो कि रहेंगी। मैं एक स्टेप यहाँ पर मिस कर रहा हूँ क्योंकि आगे बढ़ना है हमको, तो वो हमारे पास निकल कर क्या आएगा, A B square equals to A B का square by four plus A D square minus one by छत्तीस ऑफ़ ए बी स्क्वायर, क्योंकि हमें पता है ए बी और बी सी आपस में बराबर है, क्योंकि वो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल फॉर्म कर रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास कि thirty six A B square equals to nine of A B square plus का थर्टी सिक्स का ए डी स्क्वायर माइनस का ए बी स्क्वायर। इसको हम पूरे को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास निकल कर आएगा twenty eight A B square equals to thirty six A D square. तो इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो निकल कर आएगा हमारे पास seven of A B square plus nine of A D square. तो ऐसे करके हम यहाँ पर चीज़ों को लेकर चलेंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। अब एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, वैसे टाइम है हमारे पास। इसके निकल निकल यहाँ पर लिखा हुआ है कि the bisector of angle of a parallelogram is enclosed. यहाँ पर किससे एनक्लोज्ड होता है वो हमें पता चलना है कि bisector of a parallelogram is enclosed by a rectangle. ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। इसके बाद यहाँ पर एंगल बाइसेक्टर की यहाँ पर नहीं बात हो रही है, इसका लिखा है one angle of is fifty five. तो हमको बताना है कि one angle of a parallelogram is fifty five then the remaining is respectively कितना होगा। यहीं से मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। मैं आपको अगर हमारे पास ऐसा करके बनाया गया है पैरेललोग्राम, अगर ये पचपन है हमारे पास तो ये बेसिकली वन थर्टी फाइव हो जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव नहीं, हाँ वन ट्वेंटी फाइव। अगर ये वन ट्वेंटी फाइव है तो ये भी पचपन हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये भी वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। तो ऐसे यहाँ पर चीज़ों को लेकर चलेंगे तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं आपको। अच्छी तरीके की चीज़ें समझ में आई हैं आपको। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर आप लाइक कर लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि कमेंट करने से बढ़ती है उसकी लोगों तक समझने की पहुंचने की संख्या होती है वीडियो को। तो आप उसको ज़रूर दबाइएगा लाइक का बटन, और आप कमेंट करके बताइए मैं आपको क्या बताऊं। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।